दर्म और संस्किति से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें धर्म.tv और लेटिस्ट अपडेट के लिए बेल के आइकन पर क्लिक करें नमस्कार दोस्तों धर्म टीवी में आपका स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं दीपावली की दरसल धन दौलत का आशिश पाने का सबसे शुब और उप्योक्त अफसर होता है दिवाली आयो जाने इस दिन के शुब और सरलतम जोतशिय उपाए ब्रह्म मुहुर्त में लक्षमी जी के मंदिर में जाकर पूजन अर्चनाकर गुलाब का इत्र गुलाब की अगरबति कमल पुष्प लाल गुलाबी वस्तर तथा खीर का नैवेत्य लगाएं माता लक्षमी की कृपा वर्ष भर बनी रहेगी लक्षमी पूजन में गन्ना, कमल पुष्प, कमल गटे, नाकेसर, आवला खीर का प्रयोग धन प्राप्ती के मार्ग प्रशस्त करता है दीपावली पूजन में कुछ नाकेसर और कमल लाल वस्तर में बांध कर धन रखने की जगे रख दे धन प्राप्ती सुगम होगी दीपावली को किसी युवा सुहागनिस्तरी को घर पर भूजन मिश्ठान करवाकर लाल वस्तरादी भेट करें भाग्योदे नहीं हो रहा है तो लक्षमीजी को चने की दाल कच्ची चड़ा कर बाद में पीपल व्रिक्ष में चड़ा दे अच्छे कामकाज में आए दिन नजल लगती रहती है तो रात्री में कारेस धल पर से फिटकरी का एक बड़ा डला लेकर उतारें तता चोराहे पर फेक दें कारी की बाद हद दूर हो जाएगी लक्षमीजी के चित्र पर कमल कट्टी की माला हमेशा चड़ी रहने दें दिबावली पर गन्य के रस के द्वारा या दूद के द्वारा या शहिद के द्वारा प्रुद्राब शेक करवाएं वर्ष भर धन प्राप्ती होती रहेगी अपंग गरीब अनात व्यक्तियों को भोजन वस्तर दान करें लक्षमी कृपा हमेशा बनी रहेगी किसी वट व्रिक्ष के नीचे का कोई भी पौधा निमंतर दे कर लाएं केवल वट का ही पौधा हो तो जादा अच्छा है उसे घर में गमले में लगा ले उसकी वृद्धी के साथ धन वृद्धी होती रहेगी आज के लिए बस इतना ही नमस्कार